नमस्कार, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है Competition Community में। मैं हूं आनंद कुमार और आज के इस लेक्चर में हम पिछले कुछ दिनों का छत्तीसगढ़ करंट अफेयर एनालिसिस करने वाले हैं। लास्ट टाइम हमने सेकेंड ऑफ नवंबर तक छत्तीसगढ़ के जितने भी महत्वपूर्ण टॉपिक्स थे उन सब का हमने एनालिसिस कर लिया था। आज के इस लेक्चर में थर्ड ऑफ नवंबर से लेकर आज तक यानी कि 11th of November तक छत्तीसगढ़ के जितने भी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं उन सब का यहाँ एनालिसिस करेंगे। इसके अलावा पिछले वीडियो में हमने जितने टॉपिक्स एनालिसिस किया था उसके क्वेश्चंस भी देखेंगे, लेकिन अभी तक आपने पिछला वीडियो नहीं देखा है तो सबसे पहले ऊपर आई बटन पर क्लिक करके पिछला वीडियो देख लें या फिर डिस्क्रिप्शन में भी जाकर आप पिछला वीडियो देख सकते हैं। उसके बाद जो आज के क्वेश्चंस हैं उसका जवाब आप नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर कीजिएगा। शुरुआत करेंगे, लेकिन उससे पहले आप सभी को दीपावली की बहुत बहुत शुभकामनाएं इन एडवांस। ठीक है, वीडियो पसंद आने पे आप लाइक जरूर कीजिएगा, दोस्तों तक शेयर कीजिएगा और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। और इस लेक्चर का अगर पीडीएफ चाहिए और हमारे द्वारा जो भी इंपॉर्टेंट कंटेंट या फिर इंफॉर्मेशन अवेलेबल कराया जाता है उसके लिए आप टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन कीजिएगा। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक मिल जाएगा अगर अभी तक ज्वाइन नहीं किया है तो। और इंग्लिश मीडियम एस्पिरेंट्स के लिए एक अलग से टेलीग्राम चैनल क्रिएट किया गया है जिसका लिंक आपको इस वीडियो के फर्स्ट कमेंट सेक्शन में पिन किया हुआ मिलेगा, तो वहां क्लिक करके अगर आप इंग्लिश मीडियम एस्पिरेंट्स हैं तो इस चैनल को जरूर ज्वाइन कीजिएगा। आने वाले समय में हम जो भी इंग्लिश मीडियम का स्पेसिफिक कंटेंट अवेलेबल कराएंगे वो इसी टेलीग्राम चैनल पे कराएंगे, तो अगर आप इंग्लिश मीडियम एस्पिरेंट्स हो तो इस टेलीग्राम चैनल से आप जरूर जुड़िएगा। सारे जितने भी पीडीएफ्स होंगे आपको यहीं पर अवेलेबल कराया जाएगा। चलिए, दीपावली से पहले आप लोगों के लिए खुशखबरी है, अगर आप इंग्लिश मीडियम एस्पिरेंट्स हैं CGPSC का, तो CGPSC का prelims mobile course competition community पहली बार इंग्लिश मीडियम में लॉन्च करने जा रहा है, जहां पर आपको 250 घंटे से अधिक के हाई क्वालिटी के वीडियो लेक्चर्स मिलेंगे। इंग्लिश में ही हाई क्वालिटी का आपको कंटेंट भी मिलेगा। इसके अलावा 3000 क्वेश्चंस का प्रैक्टिस सेट भी दिया जाएगा। तो बहुत कुछ आपके लिए है इस इंग्लिश मीडियम कोर्स में, बहुत ही जल्द आने वाला है। लेकिन अगर आपको इस कोर्स से रिलेटेड अधिक जानकारी चाहिए तो आप इन दिए गए नंबर्स पे हमें कॉल कर सकते हो या डिस्क्रिप्शन में भी कॉन्टैक्ट नंबर दिया गया है, वहां से भी आप कॉल कर सकते हो। ठीक, चलिए, तो आज के इस लेक्चर से पहले प्रीवियस वीडियो का जो पहला क्वेश्चन है वो है, छत्तीसगढ़ सरकार द्वारा कृषि आधारित ग्रामीण उद्योगों को बढ़ावा देने राज्य में कितने फूड पार्क की स्थापना का लक्ष्य रखा गया है? 200, 150, 110 या फिर 170। पिछले वीडियो में हमने सब एनालिसिस किया है, ब्रीफ में किया है, तो इसीलिए इस क्वेश्चन का जवाब आप जरूर दीजिएगा।
नीचे कमेंट सेक्शन में। क्लियर? चलिए इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रदेश की सबसे बड़ी जल विद्युत गृह है हसदेव बांगो जल विद्युत गृह, गंगरेल जल विद्युत गृह, सिकासारा या फिर नन ऑफ the above. इसका जवाब भी कमेंट सेक्शन में जरूर कीजिएगा। इसके अलावा थर्ड क्वेश्चन है, प्रदेश में फोर्टिफाइड राइस वितरण योजना की शुरुआत किस जिले में की गई है? दंतेवाड़ा, कोंडागांव, बीजापुर या फिर सरगुजा। लास्ट क्वेश्चन है, छत्तीसगढ़ उत्कृष्ट पुलिस जवान शौर्य पदक का शुभारंभ किस वर्ष किया गया था? इस वर्ष जो है राज्योत्सव यानी कि एक नवंबर के अवसर पर प्रदेश में सात पुलिस जवानों को छत्तीसगढ़ शौर्य पदक से सम्मानित किया गया है। और इस पदक का जो गठन है वो किस वर्ष किया गया था, तो इसका जवाब आपको नीचे कमेंट सेक्शन में करना है। आपके सामने ऑप्शन है 2010, 2017, 2019 या फिर 2020। चलिए इसके बाद हम अपना एनालिसिस शुरू करते हैं। तो आज का जो हमारा सबसे पहला टॉपिक है, मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है, प्रदेश में 23 नए तहसीलों का गठन किया गया है। 15 अगस्त 2019 को 25 नए तहसीलों के गठन की घोषणा की गई थी और इसी घोषणा के तहत 23 तहसीलों का गठन जो है वो 11 नवंबर 2020 को किया गया है। तो इसी दिन राजपत्र में प्रकाशित हुआ है कि 23 नए तहसीलों का गठन किया जा रहा है और 15 जिलों में इन 23 तहसीलों की स्थिति किस प्रकार से होगी तो यहाँ पर सब दिया हुआ है। यहाँ पर विजिबल नहीं होगा तो पीडीएफ आप लोग जरूर टेलीग्राम से डाउनलोड कर लीजिएगा, वहां सारी चीज विजिबल है तो आप लोगों को अच्छे से पता चल जाएगा कि कौन से जिले में कौन से नए तहसील का गठन किया गया है। एक बार मैं यहाँ पर आपको बता भी देता हूँ, रायपुर जिले में दो तहसील का गठन किया गया है जो है खरोरा और गोबरा नवापारा। धमतरी में एक भाखरा, दुर्ग में आपका दो बोरी और भिलाई थ्री, राजनांदगांव में एक तहसील है गंडई, बालोद में है अर्जुंदा और बिलासपुर में है सकरी, रतनपुर और बेलगहना। इसके अलावा अगर हम बात करें मुंगेली में तो एक तहसील का गठन किया गया है लालपुर थाना। जांजगीर चांपा में तीन तहसील का गठन किया गया है सारागांव, बमनी डी और इसके अलावा बाराद्वार। कोरबा में दो तहसील दर्री और हरदी बाजार। सरगुजा में आपका एक तहसील गरिमा का गठन किया गया है। बलरामपुर रामानुजगंज में दो तहसील का गठन किया गया है रामचंद्रपुर और सामरी। कोरिया जिले में एक तहसील का गठन किया गया है जिसका नाम है कुल्हारी। सूरजपुर में एक तहसील का गठन किया गया है जिसका नाम है लटोरी। जसपुर में एक तहसील का गठन किया गया है जिसका नाम है सन्ना और सुकमा में एक तहसील का गठन किया गया है जो कि है गादी रास। अब यहां पर आपको ये याद रखने की जरूरत है कि इससे पहले प्रदेश में तहसीलों की संख्या थी 150। अब चूंकि 23 नए तहसीलों का गठन हो गया है तो इसी के साथ वर्तमान समय में अब तहसीलों की संख्या हो गई है 173। और जो ये 23 नए तहसील गठित किए गए हैं इसमें से अगर सबसे बड़े तहसील की हम बात करें तो मुंगेली का लालपुर थाना है जहां पर गांवों की जो संख्या है वो 93 है। और सबसे छोटे तहसील की अगर हम बात करें तो वो है आपका सुकमा का गादीरास जहां पर गांवों की संख्या सिर्फ और सिर्फ 22 है। तो इन 23 तहसीलों में सबसे बड़े के बारे में भी आप याद रखिएगा और सबसे छोटे तहसील के बारे में भी आप यहाँ पर याद रखिएगा। तो जो भी तहसीलों का गठन किया गया है और जिन जिलों में जितने तहसीलों का गठन किया गया, पंद्रह जिलों में तेईस तहसीलों का गठन किया गया है, तो इस प्रकार से यहाँ पर आपको नाम याद रखना होगा। वन डे एग्जाम के लिए मस्ट इंपॉर्टेंट है। पीडीएफ डाउनलोड कीजिएगा टेलीग्राम से, अच्छे से पढ़िएगा और याद रखिएगा, क्योंकि यहाँ से एक न एक प्रश्न पूछे जाने की संभावना बहुत अधिक है। क्लियर है? चलिए इसके बाद बढ़ते हैं नेक्स्ट टॉपिक की तरफ। अगला हमारा टॉपिक है मरवाही विधानसभा बाई इलेक्शन। यहाँ के विधायक थे पूर्व मुख्यमंत्री श्री अजीत जोगी और उनके निधन के बाद यह विधानसभा का जो क्षेत्र है वो खाली हो गया था, जिसके बाद तीन नवंबर को यहाँ पर इलेक्शन कमीशन की तरफ से चुनाव कंडक्ट कराया गया, जिसमें जो कांग्रेस के डॉक्टर के के ध्रुव हैं वो यहाँ अड़तीस हजार एक सौ बत्तीस वोटों से जीत गए। इसी के साथ अब वर्तमान समय में कांग्रेस विधायकों की संख्या प्रदेश में कितनी हो गई है? सत्तर। आपके लिए यहाँ पर एक प्रश्न है, छत्तीसगढ़ के नब्बे विधानसभा सीटों में महिला विधायकों की संख्या कितनी है? इसका जवाब आप नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर कीजिएगा। इसके अलावा इसके अलावा मरवाही विधानसभा उपचुनाव में जो जीते हुए प्रत्याशी हैं कांग्रेस के डॉक्टर के के ध्रुव, इनका नाम जरूर याद रखिएगा, क्योंकि आपसे प्रीलिम्स में वन डे एग्जाम में पूछा जा सकता है और ये कितने परसेंट वोट प्राप्त किए इसके बारे में भी आप याद रखिएगा। हालांकि यहाँ से प्रश्न पूछे जाने की संभावना कम है, लेकिन इनका नाम मस्ट इंपॉर्टेंट है, यहाँ से आपसे पूछा जा सकता है। क्लियर? चलिए इसके बाद अगला हमारा टॉपिक है नगरनार स्टील प्लांट के बारे में। नगरनार स्टील प्लांट आपको पता है कि बस्तर जिले के मुख्यालय यानी कि जगदलपुर से लगभग 16 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है और नगरनार स्टील प्लांट अभी निर्माणाधीन है और इसकी स्थापना जो है एनएमडीसी द्वारा किया जा रहा है। अब न्यूज में नगरनार स्टील प्लांट इसीलिए है क्योंकि इसका सेंट्रल गवर्नमेंट की तरफ से डिसइन्वेस्टमेंट के लिए मंजूरी दे दी गई है, यानी कि विनिवेश का मंजूरी दे दिया गया है। अब ये विनिवेश होता क्या है? तो यह एक सरकारी उपक्रम की कंपनी है एनएमडीसी जीसी के तहत, और उसी के द्वारा नगरनार स्टील प्लांट का निर्माण कराया जा रहा था, यानी कि यह एक सरकारी उपक्रम की कंपनी है। अब डिसइन्वेस्टमेंट के तहत सरकार अपनी हिस्सेदारी जो है वो किसी कंपनी को बेचेगी, लेकिन डिसइन्वेस्टमेंट में ध्यान रखिएगा कि जो मालिकाना हक होता है वो सरकार के पास ही होता है। तो नगरनार स्टील प्लांट का सेंट्रल अप्रूवल मिल गया है डिसइन्वेस्टमेंट के लिए। क्लियर है? याद रखिएगा यहाँ पर प्रीलिम्स के लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है, मेंस के लिए भी ये टॉपिक इंपॉर्टेंट हो सकता है। तो नगरनार स्टील प्लांट के बारे में यहाँ पर अगर हम थोड़ी सी इंफॉर्मेशन लें तो जैसे मैंने आपको बताया बस्तर जिला मुख्यालय जगदलपुर से लगभग 16 किलोमीटर की दूरी पर है और यह 1980 एकड़ क्षेत्र में इसकी स्थापना जो है वो की जा रही है और यहाँ से लगभग सालाना 30 लाख टन जो है वो लौह उत्पादन किया जाएगा। और इसकी जो संशोधित लागत है, यानी कि जो पहले लागत था और जो अभी वर्तमान समय में इसकी लागत है वो लगभग तेईस हजार एक सौ चालीस करोड़ रुपए है। इसके अलावा यहाँ पर आपको एनएमडीसी के बारे में भी जरूर याद रखना है, यानी कि नेशनल मिनरल डेवलपमेंट कॉरपोरेशन के बारे में। इसे स्टैब्लिश किया गया 1958 में, इसका प्रेजेंट टाइम पर हेडक्वार्टर है हैदराबाद में, लेकिन आने वाले समय में नगरनार में ही इसका हेडक्वार्टर बनाया जाना है, ऐसा भी प्रस्ताव पास हो चुका है, लेकिन अभी प्रेजेंट टाइम पर जो है इसका हेडक्वार्टर हैदराबाद में ही है। एनएमडीसी भारत का सबसे बड़ा लौह अयस्क उत्पादक है, जो वर्तमान में लगभग 35 मिलियन टन लोहे का उत्पादन अकेले करता है। एनएमडीसी को पब्लिक एंटरप्राइजेज डिपार्टमेंट द्वारा वर्ष 2008 में जो है नवरत्न कंपनी का दर्जा दिया गया था। इस मैप के जरिए आप देख सकते हो कि एनएमडीसी के जो प्लांट्स हैं वो कहां-कहां और किस जगह पे स्थित है, और एनएमडीसी का जो सबसे बड़ा लौह उत्पादन का प्लांट है वो आपका छत्तीसगढ़ में ही स्थित है, जिसे किरंदुल इस्पात संयंत्र के नाम से जाना जाता है, जो कि आपका किरंदुल में स्थित है। क्लियर है? चलिए इसके बाद जो नेक्स्ट का इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये भी स्टील प्रोडक्शन से ही संबंधित है। तो छत्तीसगढ़ सरकार ने अपने स्टेट में स्टील प्रोडक्शन को बढ़ाने के लिए या फिर इन्वेस्टमेंट को बढ़ाने के लिए जो न्यू इंडस्ट्रियल पॉलिसी है उसमें संशोधन किया है। वो संशोधन किस प्रकार से है? अगर कोई कंपनी छत्तीसगढ़ में स्टील डेवलपमेंट से रिलेटेड कोई भी इन्वेस्टमेंट करना चाहती है तो छत्तीसगढ़ सरकार उसे एक विशेष निवेश प्रोत्साहन पैकेज देगी, लेकिन यह जो प्रोजेक्ट होगा वो अल्ट्रा मेगा प्रोजेक्ट होगा, तभी छत्तीसगढ़ इसमें जो है प्रोत्साहन पैकेज दे सकती है। अधिकतम जो प्रोत्साहन पैकेज होगा वो 500 करोड़ रुपए का होगा, लेकिन अगर बस्तर संभाग के जिले में यह इन्वेस्टमेंट किया जाता है तो जो प्रोत्साहन राशि होगी वो 1000 करोड़ रुपए की होगी। तो इंपॉर्टेंट है प्रोत्साहन राशि 500 करोड़ रुपए बाकी जिलों के लिए, बाकी संभाग के लिए, लेकिन बस्तर संभाग के लिए यहाँ पर जो प्रोत्साहन राशि है वो 1000 करोड़ रुपए की होगी। इसके अलावा यहाँ पर एक टर्म्स एंड कंडीशन है कि जो भी इकाई या जो भी कंपनी इन्वेस्टमेंट करना चाहेगी उसका प्रोडक्शन 31 अक्टूबर 2024 या उससे पहले हो जाना चाहिए। यह 31 अक्टूबर 2024 क्या है? तो अभी जो आपका इंडस्ट्रियल पॉलिसी चल रहा है 2019 से लेकर 2024 तक, उसका आखिरी डेट जो है वो 31 अक्टूबर 2024 ही है। तो इस दिन तक या इससे पहले प्रोडक्शन शुरू हो जाता है तो यह निवेश प्रोत्साहन जो है छत्तीसगढ़ सरकार द्वारा उस कंपनी को दिया जाएगा। इसके अलावा स्पंज आयरन और स्टील सेक्टर के उद्योगों के लिए ही यहाँ पर एक और पैकेज की घोषणा की गई है, जो कि क्षेत्रवार छूट की सीमा जो 60% तक था उसे बढ़ाकर अब 150% कर दिया गया है। तो ये दो जो प्रोत्साहन दिया जा रहा है और जो छूट दिया जा रहा है उसके बारे में आप यहाँ पर ध्यान रखिएगा। दोनों ही पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है। और छत्तीसगढ़ में स्टील सेक्टर में इन्वेस्टमेंट के लिए छत्तीसगढ़ सरकार ने इस न्यू इंडस्ट्रियल पॉलिसी में कुछ अमेंडमेंट किया है जो इस प्रकार से थे, तो आपको यहाँ पर ध्यान रखना है, आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है, प्रीलिम्स के लिए भी और मेंस के लिए भी। क्लियर? चलिए इसके बाद जो नेक्स्ट का हमारा टॉपिक है वो 1 दिसंबर से छत्तीसगढ़ में धान की खरीदी की जा रही है इस वर्ष, यानी कि खरीफ वर्ष 2020 और 21 का। पिछले वर्ष भी 1 दिसंबर से ही शुरू हुआ था। तो सबसे पहले समझ लेते हैं कि प्रदेश में धान की खरीदी किस प्रकार से की जाएगी। तो 1 दिसंबर से जो धान की खरीदी होगी वो केंद्रीय समर्थन मूल्य पर ही होगी, यानी कि 1815 रुपये पर क्विंटल के हिसाब से ही होगी।
यहाँ पर आपके एक मन में सवाल आएगा कि यहाँ पर तो पच्चीस सौ रुपये पर क्विंटल के हिसाब से धान खरीदी की जा रही है, तो जो शेष यहाँ पर छह सौ पचासी रुपये बच जाएगा वो आपको पता है कि एक प्रोत्साहन राशि के तहत किसानों को दिया जाता है और वह प्रोत्साहन राशि एक योजना के तहत दी जा रही है जिस योजना का नाम है राजीव गांधी किसान न्याय योजना। तो क्लियर है। अब यहाँ पर चूंकि पच्चीस सौ रुपये पर क्विंटल के हिसाब से किसानों से धान खरीदी की जा रही है, अगर प्रोत्साहन राशि और समर्थन मूल्य को मिला दें तो, तो इसीलिए वाजिब है कि यहाँ पर धान उत्पादक जो किसान है उनकी संख्या बढ़ गई है और इस वर्ष जो टोटल किसानों का पंजीयन किया गया है वो इक्कीस लाख अट्ठाईस हजार चार सौ चौबीस है। और वृद्धि अगर देखोगे तो राज्य गठन के बाद सबसे ज्यादा वृद्धि जो है इस वर्ष हुई है, दो लाख चौंतीस हजार आठ सौ ग्यारह किसान जो है वो नए किसान हैं, यानी कि नए पंजीयन में जुड़ने वाले किसान हैं। और 1.42% जो है धान का रकबा भी इस साल बढ़ा है। और अगर लक्ष्य की बात करें तो इस वर्ष कितनी धान की खरीदी की जाएगी, तो लक्ष्य अभी तक निर्धारित प्रदेश सरकार द्वारा नहीं किया गया है। प्रदेश सरकार द्वारा कहा गया है कि इस साल धान का उत्पादन जो है वो बम्पर हुआ है, तो इसीलिए अभी हम लक्ष्य निर्धारित नहीं कर सकते। तो प्रदेश में पिछले वर्ष की अगर हम बात करें खरीफ वर्ष 2019-20 की, तो पचासी लाख मीट्रिक टन धान उत्पादन का लक्ष्य निर्धारित किया गया था, लेकिन इस वर्ष जो है पचासी लाख मीट्रिक टन से ज़्यादा ही रखा जाएगा क्योंकि, क्योंकि पंजीकृत किसानों की संख्या भी बढ़ी है और धान का उत्पादन भी इस साल बढ़ा है। चलिए इसके बाद जो नेक्स्ट का टॉपिक है हमारा, मदनवाड़ा नक्सली हमले की अब न्यायिक जांच होगी। आज से लगभग 11 वर्ष पहले यानी कि आपका जुलाई 2009 में राजनांदगांव जिले के मदनवाड़ा में एक नक्सली हमला हुआ था जिसमें हमारे 29 जवान शहीद हो गए थे। अब उस नक्सली हमले के न्यायिक जांच के लिए एक न्यायिक आयोग का गठन प्रदेश सरकार द्वारा किया गया है। तो आपके लिए यहाँ पर इंपॉर्टेंट ये हो जाता है कि मदनवाड़ा नक्सली हमले के लिए जो न्यायिक आयोग का गठन किया गया है वो किन की अध्यक्षता में किया गया है, तो उनका नाम है जस्टिस शंभूनाथ श्रीवास्तव। इन्हीं की अध्यक्षता में एक न्यायिक जांच आयोग का गठन किया गया है। और जस्टिस शंभूनाथ श्रीवास्तव जो है वो छत्तीसगढ़ के लोकायुक्त प्रमुख रह चुके हैं। लोकायुक्त क्या है, तो जैसे आपको पता है कि सेंट्रल लेवल पे लोकपाल होता है, तो उसी प्रकार से स्टेट लेवल पे लोकायुक्त होता है न्यायिक जांच के लिए, भ्रष्टाचार को रोकने के लिए, न्यायिक समीक्षा के लिए। तो इस प्रकार से आप इस टॉपिक के बारे में याद रखिएगा। जस्टिस शंभूनाथ श्रीवास्तव की अध्यक्षता में एक न्यायिक आयोग का गठन किया गया है जो कि राजनांदगांव जिले के मदनवाड़ा नक्सली हमले की न्यायिक जांच करेगी। क्लियर। चलिए इसके बाद जो नेक्स्ट का इंपॉर्टेंट टॉपिक है कोविड नाइनटीन वैक्सीन से रिलेटेड है।
आपको पता है कि पूरे देश भर में कोविड नाइन्टीन का प्रकोप किस प्रकार से है। अब इसका जो वैक्सीन का निर्माण है वो भी बहुत तेज गति से हो रही है और बहुत जल्द ऐसा अनुमान भी है कि वैक्सीन आ जाएगी। तो देश में नीति आयोग के अंडर में कैसे वैक्सीन का जो है वो डिस्ट्रीब्यूशन होगा, किसको लगाया जाएगा, पहले फेज में किसको मिलेगा, तो जो पूरा प्रारूप है वो नीति आयोग के अंडर में तैयार किया जा रहा है। राज्य में भी प्रारूप तैयार किए जा रहे हैं। तो इसीलिए छत्तीसगढ़ सरकार द्वारा जो है मुख्य सचिव की अध्यक्षता में एक टास्क फोर्स का गठन किया गया है। इसके अलावा जब टीकाकरण शुरू होगा तो राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन की मिशन संचालक जो है राज्य नोडल अधिकारी होंगे और राज्य टीकाकरण अधिकारी जो है वो सहायक नोडल अधिकारी होंगे। और इसके अलावा अगर हम डिस्ट्रिक्ट लेवल पे बात करें तो वहाँ के कलेक्टर जो है वो नोडल अधिकारी होंगे और सहायक नोडल अधिकारी जो है वहाँ के चिकित्सा और स्वास्थ्य अधिकारी होंगे। तो इस प्रकार से यहाँ पर याद रखिएगा कि जो समिति का गठन किया गया है, जब टीकाकरण शुरू होगा तो राज्य स्तर पे कौन सी नोडल एजेंसी होगी, इसके अलावा सहायक नोडल एजेंसी के बारे में भी याद रखिएगा, डिस्ट्रिक्ट लेवल पे भी याद रखिएगा, और जो टास्क फोर्स का गठन किया गया है वो किसकी अध्यक्षता में किया गया है, इस बात को भी आपको ध्यान रखना होगा। और टास्क फोर्स का काम क्या होगा, रूल एंड रेगुलेशन पे नज़र बनाए रखना, किस प्रकार से वैक्सीन आएगी, किस प्रकार से लोगों को मिलेगी, कितने लोगों को मिलेगी, इन सब बातों का जो है उस पर नज़र रखने का काम इस टास्क फोर्स का होगा। क्लियर है? चलिए इसके बाद नेक्स्ट टॉपिक है नृत्य शास्त्र पौराणिक उत्पत्ति। हाल ही में एक कॉफी टेबल बुक का विमोचन किया गया मुख्यमंत्री श्री भूपेश बघेल जी द्वारा, और यह जो है कॉफी टेबल बुक का नाम है नृत्य शास्त्र पौराणिक उत्पत्ति, जो कि शास्त्रीय नृत्य परंपरा पर आधारित है। इसका जो प्रकाशन है वो संचालयन संस्कृति एवं पुरातत्व रायपुर यानी कि directorate of culture and archaeology Raipur द्वारा किया गया है। और इसकी जो लेखिका है वो पुण्यश्री राउत है, जो कि सहायक है संचालक संस्कृति एवं पुरातत्व विभाग रायपुर की। तो इनकी लेखिका के बारे में याद रखिएगा, किनके द्वारा प्रकाशन किया गया है इसके बारे में याद रखिएगा। और यह जो कॉफी टेबल बुक है वो किससे संबंधित है, तो शास्त्रीय नृत्य से संबंधित है, इसके बारे में याद रखिएगा। प्रीलिम्स में आपसे यहाँ से क्वेश्चन बन सकता है। इसके बाद जो आज के इस एनालिसिस वीडियो में हमारा लास्ट का टॉपिक है वो है ग्रामोदय मैगजीन और इसके अलावा बहुमत मैगजीन। दो मैगजीन का हाल ही में विमोचन किया गया है मुख्यमंत्री द्वारा, तो दोनों मैगजीन के बारे में आपको पता होना चाहिए। तो सबसे पहले अगर हम ग्रामोदय मैगजीन की बात करें तो यह केंद्रित है छत्तीसगढ़ राजगीत के रचयिता डॉक्टर नरेंद्र देव वर्मा पर। और दूसरा जो मैगजीन है जिसका नाम है बहुमत, यह केंद्रित है कला, साहित्य और संस्कृति पर, और इसका 101वां अंक जो है यानी कि बहुमत पत्रिका का इसका विमोचन किया है किया गया है। और ग्रामोदय मैगजीन की अगर संपादक की बात करें तो ललित कुमार वर्मा है और बहुमत पत्रिका के संपादक की बात करें तो ये है विनोद मिश्र। तो दोनों मैगजीन आपके वन डे एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, प्रीलिम्स के लिए इंपॉर्टेंट है। तो इस तरह से ये था हमारा आज का छत्तीसगढ़ करंट अफेयर। इसका पीडीएफ आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगा, वहां से डाउनलोड कर लीजिएगा।
तो जितने भी आज हमने टॉपिक एनालिसिस किया, खासकर आपके प्रीलिम्स के लिए तो मस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है। तो एक बार फिर से आप सभी को दीपावली की ढेर सारी शुभकामनाएं, और वीडियो पसंद आने पर लाइक जरूर कीजिएगा, दोस्तों तक शेयर कीजिएगा, और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो आज के इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। Thank you.
CGPSC की संपूर्ण तैयारी के लिए Competition Community के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और डेली अपडेट्स के लिए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें।